दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं वैक्यूम असेशिट हाइड्रोलिक ब्रेक के बारे में यानि कि जो हमारा यह वैक्यूम असेशिट हाइड्रोलिक ब्रेक है यह कहां लगाया गया है और यह कैसे काम करता है हम इसके बारे में आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे यानि कि प्राइवर को ज्यादा ताकत लगानी पड़ती थी तब थोड़ा काम मिलता थी यानिक ब्रेक तब अपलाई हो तो उसके अदर ट्राइवर ज्यादा लगती थी इसी ओप्रेटिंग सिस्टम को और आसान करने के लिए यानिकी चालक को कम ताकत लगाना पड़े उसके लिए क्या करना पड़ा इसको वैक्यूम बुष्टर अशिश्ट बाई अड्रोलिक ब्रेक का निर्मान किया यानिक इसके अंदर क्याता है कि हमारा जो ब्रेक है वो भी जादल दी अच्छे एफेशेंसे के साथ ओप्रेटों और साथ में चालक को भी कम ताकत लगाना पड़े तो इसके उपर ही जो हमारा वैक्यूम अशिश्ट बाई अड्रोलिक ब्रेक है इसमें काम करता है यानिक इसके अंदर क्या अक्रता कि उसको वैक्यूम बुष्टर के नाम से जानते है कि हमारा काम कर रहा है और नहीं कर रहा है उसको कैसे चैक करते हैं उसको भी हम देखेंगे कि इस वीडियो में जानेंगे इसको कैसे चैक करते हैं तो सबसे फ़हले हम देखते है कि इसके अंदर काम करने वाले बाग कौन-क मकाम करते हैं अग़ इसके यह के अदर जा明़ दो सिर्फ के मास्टर काम करते हैं तो वो सिर्फ क्या है स्भुर्य के नाम से जानते हैं जिसके अंहुत है क्या होता है 2ists रोते हैं प्राइमुरि यूर साइकन्टरी जो अलग होता है जो फ्रेंट वील के लिए अलग जाते हैं रेल वील के लिए अलग जाते हैं हम जिसे मार्ट जिप 413 के ब्रेक की बात करें उसके अंदर फ्रेंट वील के अंदर डिस्क ब्रेक है और रियर वील के अंदर ड्रम ब्रेक है वील ब्रेक और जो हमारा ड्रम ब्रेक है और डिस्क इसके वीडियो अमने सेप्रेट बना चुए तो इसमें डिस्क्रिप्शन लिंक दिया होगा उसको आप देख सकते हैं कि हमारा डिस्प्रेक और ड्रम्ब्रेक कैसे काम करता है तो इसके अंदर काम करने इसके अंदर क्या कि जो इंटेक मनीपोर्ड है इसके दुआर इसके अंदर से क्या एक सेक्शन पाइप्लाइन वैक्यूम बुष्टर से जुड़ी होती है जो हमारे सेक्शन लाइन है यह सेक्शन लाइन जो वैक्यूम बुष्टर से जुड़ी हु थ्या सब्सक्राइब थाइपता ये न काम करते हैं और यह कैसे यह नदर का अल्ग हुआ है कितो या पेत्मों के काम करते हैं क्योंकि जो एर का प्रेसर यानि या जो अंदर तरा दवा डालेगी तो इसके अंदर को प्रेज टोल मिट्टी के कण उसको साफ करने के लिए क्लीगा है एक प्रेसर मेंटेन करके रखता है जाकि विल स्लेंडर है उसके अंदर क्या होता है फ्लूड का प्रेसर बना रखता है ठीक है तो अब हम इसी बात पर देखे एक मोटा मोटा जो अमारा वैक्यूम बुष्टर है गाड़ी में किस तरीके से लगा हुआ है ये जो देखो ये जाए वेक्यूम बुष्टर है और ये इसका अगे टंड़माश्टर श्लेंडर लगा होँ है ये दो इसके चक जो चाैकवाल है उसके अलगलन लाइन गई हुए और ये जरूर है ये जो हमारा वैक्यूम बुष्टर शरूंड है चासुसाथ गाड़ी का है गाड़ी किसका जो वह सब करता है लेकिन जो वापिश म औरने नहीं देता यानि जो सक पड़ेगी, इंटेक्ट मनीपोर्ड के जो चूस पड़ती है, साथ ही जब यह इसके अंदर चूस पड़ती है, तो अमारा एट्मोस्परिक वाल यह बंद रहता है, और जो डाइफ्रोंड के अंदर नेटिव प्रेसर वाल वह क्या होता है, कि खुला रहता है, य इंजन इस्टार्ट रहता है, तो सेक्शन इस्टोड के खारवाई के अंदर जो डाइफ्रोंड में चूस पड़ती है, इंटेक्ट मनीपोर्ड से, जो सेक्शन पाइप है उसके द्वारा तो क्या करता है, जो हमारा एट्पी वाल फुला होता है, और जो यह हमारा डाइफ अपलाई हम नहीं कर रहा है, उस्ट में क्या कंडिशन होती है, उस कंडिशन क्या होगा, कि सक्शन इस्ट्रोग के दोरान चूस क्या होगी, पूरे डाइफ्रोंड पे पड़ती है, क्योंकि इसके अंदर एट्पी वाल फुला हुआ है, और जो एट्मोस्थरिक वाल है, व इसके पैडल को दबाने से ओप्रेटिंग रोड के द्वारा, और एक पड़ाने लगता है इस वाल के द्वारा, और फिर जैसे अंदर आता है, तो एट्मोस्थरिक वाल है, यह क्या होता हुआ हुआ हु Wow इसके बन दोने से यह आमारा एक दो अलग अलग चैम्बर बन गए यानिए कि एक C1 और एक C2 तो इसके अंदर क्या होता हुए यह तो एकमोस हेरीक्वाल का प्रेसर इसके उपर डायप्रों पर पर पढ़ता है ठीक है यानि एस मोर्ट करी क्वाल परिश का प्रेशर जा मारा ओफ पोजिशन में था तब एनपी वाल खुला था तो क्या था पूरा जो दो चैंबर थे वो एक चैंबर भी बना हुआ था लेकिन जैसे ब्रेक पेडल को अपलाई किया तो एनपी वाल नेटिव प्रेशर वा यानि कि C1 चैंबर अलग, C2 चैंबर अलग, अब इसके नदर क्या होगा, जैसे ब्रेक पेडल अप्लाई किया तू ब्रेक पेडल पर एक्मास्पेरी वाल खुल गा, इसके जो अमारे वातावन का परिशर है एर का परेशर, हेर का प्रिशर किस पर पढ़ता है टाइपरों इसे अभगे सब्सक्राइब तरह पीचने पुस्रोड जो हमारी पुस्रोड है यह जायसे हमने ब्रेक पेडल के अपलाई किया एक तो प्रिंट Messy का सद मौर्ण प्रेशर एर का 14 प्रेशर है यानि कि जो suction stroke के दौरान भी diaphragm को आगे तरफ खेच रहा है इसके आगे तरफ खेचने से जो अमारी return spring वो अंदर इक तरफ अरकत करती है यानि को दबती है साथ ही push road को क्या करती है आगे तरफ लित खेलती है push road को आगे तरफ खेलने से उसके साथ लगा tunder master cylinder जो अमारे TMC लगा हुआ ही क्या है टेंडर master cylinder जो अमारी शर्योंडर है उसके साथ ही लगा हुआ है इसके साथ लगा हुआ कि काण क्या है जो push road आगे क्यारकत करेगी तो इसके अंदर टेंडर master cylinder के अंदर बने piston 1 और piston 2 यानि के अलगलग piston और उनका अगे लेटर इसके नहीं जो फ्रूड है reservoir से आयवा फ्रूड जो टेंडर master cylinder के अंदर भरा हुआ था अलगल रिजर्वर जो उसके भरे वे थे और साथ ही जो wheel cylinder तक गया हुआ था pressure flud का तो इसके अंदर क्या करता है flud का pressure और यह आगी के piston आगी करकत करता है piston आगी करकत करने से क्या प्रूड पे दवाव पढ़ता है और flud क्या करता है Pascal कि निमुक के नुसार सभी जर्या पर सबान दवाव बनाता है wheel cylinder ता पहुँंच जाता है इसके अंदर वील spec के अंदर पूंचने के आ कि जो हमारा Claude यहां तक पॉंचने से जैसला पूंक्나une अकरे में कहता है तो केंटम वील सेंडर के अंदर लगे वेवे रियर वेवल के लिए रियल वीड के लिए जो लगा हुआ विश्लेंड रहे हैं उसके अंदर जो दो पिष्टन बाहर तरह कुलते हैं और जो ब्रेक सु है उनको डूम के साथ चिपका देते हैं और हमारा ब्रेक अप्लाई हो जाता है उसके अंदर कर रेके तेते हरो फिन श्ञामारे कि पार सेंबली इसेड्स को पहंद लेते हैं और तक ना कहारा प्रेक अपलाइ ऐनम ही पोजाता है यानिकि जो प्रेक अपलाइ पोजिशन ए उसके प्रेट्रों को अपनी तरफ खीषता है साथी पैडल दबाने से पुश्टों भी आगे करकत करता है इसका पड़ा हुआ प्रेशर जो क्या करता है चाला को ब्रेक अप्लाई करने के अंदर मदद पर रूदान करता है जिससे हमारी पुश्टों टंडर मास्टर स्लेंडर के प काम करते हैं और इसके ब्रेक शुट लग जाते हैं तो यहां तक थी इसकी कारवाई के अमारा वैक्व मस्ट्रीड अड्रोलिक ब्रेक कैसे काम करता है अब जैसे ही हमने काम किया तो उसके बाद वापिस है नोन अप्लाई पोजिशन में आएगा यानि कि ब्रेक पड़ल से पीछे के अरकत करेगा पीछे के अरकत करने से वापिस सक जो अमारे इसके अंदर फ्रूड का प्रेसर गया हुआ था यह तो क्या होगा वापिस देरे देरे फ्रूड उपर की तरह आएगा दोनों के अंदर फ्रूड क्या है उपर की तरह पाएगा उपर की तरह आने से क्य कि जो हमारा गाल एक जगंवाल लगा हुए जो इंक बना रहता रहता है और जैसे ही पूरा करते है तो के पिछे करकत करताérique जो फ्लूड इसकंदर किया हुआ था इसके पीछे-पीजे भरना शुरू कर देता है ठीक है और उसके बाद जो रिटरन स्पिंग है यह वापिस क्या परती है डायप्रॉम को पीछे की दखेल रहती है जो तो पीछे करता है एट्मस्थे वालबंद हो जाता है तो उसे जो फूड है वह पीछे तरह करता है तो यहां तक है हमारी जो अमारा वैक्म सेच बाई है आड्रोलिक कैसे काम करता है यानि कि शारून उट्व काम क्या है यानि कि शरुन उटल जैसे बाकी तो आके जो हमारा अट्रोलिक ब्रेक जैसे काम करता है वैसे ही काम करता है में हमारा जो सरुन उटल है उसका क्या काम है तो अब हम देखते हैं कि जो हमारा जो सरुन उटल काम कर रहा है और नहीं कर रहा है वो कैसे काम कर रहा है तो इससे पहले एक बार प्लीज दोस्तों से रिक्वेश्ट है कि इवार चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अब हम इसे बात कर रहा है कि वैक्यूम बुष्टर को कैसे चेक करते हैं माल लिजए आप आपकी गाड़ी बंद्ध है आपने गाड़ी कंदर आके बैठे आप गाड़ी कंदर आकर बरेक पडल को दो से तीन बार दबाएं और brake pedal को last दबा की इस्तिति में रखें यानि कि brake pedal को पूरा अपलाई कर दें इसमें जिस गाड़ी के अंदर vacuum booster लगा हुआ है उसके अंदर के अगरे brake pedal को पूरा दबा के रखें अंदर के तरफ अरकत करने से यानि कि अंदर क्यों कर रहा है कि जैसे इंजन स्टार्ट होता है इसके पता लग जाता है कि हमारा जो सरुन्ट हो काम कर रहा है नहीं कर रहा है अगर अगर आपका brake pedal अंदर के तरफ दबता है इसका अमारा सरुन्ट सही है और सही काम कर रहा है इसके अंदर के आक डोंक पिष्टल लगे हुए आगर तंडम आस्टर तंड वेंड होजाती है यनि कि मालीज यह प्रेंट्ट लाइन लिके जो गडिया तो कक्या होता है जैसि क्या प्रेंट-लाइन के वही तो इसके फुट्ट भार ग्रेंगे लग जाता है लेकिन पुषोड का प्रिशर अंदर लगा फार्मिंग ऐसके अं ब्रैमिरेंट के तरव में गैवाई उसके उननर आग्यूरा दो की सब्सक्राहिक, बाइक मुष्टर उसको कैसे चैक करते हैं तो प्लेज दोस्त प्लेज सपोर्ट इस चैनल ओकी